हाई फ्रेंग्स वेलकम बेक टू मैं चनल आज हम करेंगे होम फेशल जैसे कि आप सब जानते हैं कारिदेन का टाइम है कोरणा टाइम है तो घर पे इस अब लोग रह रहे हैं बाहर कम जा रहे हैं और आज फेशल के में यूज करने वाली हो ऐस गुड़नेस का ग्रीन टी फे से मिला था और हम यूज करेंगे फाइवीन बन मसाजर फेशल मसाजर इसकी हेल्प से आज हम फेशल करेंगे एठ होम से पहले हम बात करें फेशल किट की तो इसके अंदर सिक्स स्टेप होते हैं क्लींसर, स्परबर, टोनर, क्रीम, एंड मढव मास्क और इसको लिए इसमें यह वाला मसाजर यह इस तरह से होता है किसी भी ओनलाइन वेब साइट पर आपको मिल सकता है, यह मैंने परपल.com से 300 रुपीस में मंगवाया था, इसके हर साइट पर अलग-अलग rates होते हैं, इसके अंदर इस तरह बैटरी डलती है, यहां पर स्विचिस हैं, एक में ओफ, लो, हाई, तो इस तरह से यह मूव करता है, इससे पहले मैं ले रही हूँ, step 1, this is a cleanser, इस पे लिखा है, on your damn face, gently massage to the cleanser for 3-5 minutes, वो इसके बाद water से wash करना है, पहले मैं यह cleanser लोंगी, मैंने अपना face wash पहले वैस से clean कर लिया था, face wash से, अब मैं यह सबसे पहले cleanser लोंगी, य जेल फॉम में है, फेस पे लगा लिया है, उसके बाद हम इस मसाजर के help लिखे, cleans करेंगे, इसको बहुत ही gentle है, बहुत ही अच्छा है, कोई retardness मुझे महसूस नहीं हो रही है, पूरे face पे with neck 3-5 minutes के लिए इसको massage करना है, हमेंने इसको ये हाई पे कर लिया है, हमेंने इसको ये हाई पे कर लिया है, हाथ से massage करने में वो feel नहीं आता, cleaning नहीं आती है, जो इससे करने में आ रही है, देख सकते हाँ, forming होने लगा है, अंडर आई एरिया, nose, corner, बहुत अच्छे से massage हो ये हैं, अब हम एक साफ कपड़े से इसको पोश लेंगे, आप cotton pads भी यूज़ कर सकते हैं, wipes भी यूज़ कर सकते हैं, आप towel यूज़ कर रही हूँ, next step is scrubber, अब हम इस scrubber यूज़ करेंगे, scrubber हमने ले ले लेंगे face पे अपने, वन यूज़, वन टाइम यूज़ कई हो ये facial होता है, लेकिन इसका result बहुत अच्छा आता है guys, इसकी smell बहुत अच्छी है, के लिए भी मैं यही वाला tool यूज़ कर रही हूँ, इसमें मैं हलका सा rose water से कीला कर लिया है इसको, high पे चलाऊंगे, क्योंकि slow बहुत low लगता है, यह लगता है कि जैसे बलक कामी नहीं हो रहा है, धीरे-धीरे काम होता है, इसको भी 3-5 मिनट से इसको massage करना है, हाथों से हम लोग नहीं कर पाते हैं न, वो easily से easily हो रहा है, मतलब मज़ा आ रहा है, अंदर आई के अपास भी बहुत easily massage हो रहा है, न, बन करके के उपर, आई के उपर भी इसको roll कर ले तूँ, easy रहता है, अचली पता है क्या है, वीजो हमारे white airs, black airs की problem होती है न, वहाँ पर इसको target करते हैं, इसे करो, उसमें वह वाली जो kilo से हम जो निकालती है न, पालर वाली, वह करने की जुरत नहीं पड़ती है, अचली वह बहुत ही ज़्यादा painful होता है, इसके साथ वह करने की जुरत नहीं पड़ती, हे मैं अच्छा महसुस हो रहे है, क्लीन महसुस रहा हाँ से करने की ज़्यादा महनत लगती है वहाँ ज्यादा टाइम पहोती जाए जली मेरी तो हाथ दद कर जाते है, इसको बहुत ही अच्छा product है यह, मैं इसको क्लीन चर लूंगे, क्लीन टावल से यह मेरा क्लीन टावल है प्लीज फेशर करते हैं एक दूम साफ कपड़ा ले धूला हुआ कपड़ा ले वाइप सच्छी लिए मेरे को सूट नहीं करता है ज्यादा मतलब सूट नहीं करता है तो मैं इसलिए टावल यूज कर रही हूं कि वे दूट लग रहा है न कि अप बारी है थर्ड स्टेप कि तोनर स्टों अर्कों सीटू टू तू टू टी मिनट्स इसको मसाज करने हैं आपने फेस पे जेंट्ली मसाज करने मैं पहले पर फेस पे लगा लेत्मिंश्य ही कि मुझे एजी हो चाहिए ये जेल बेस है देखि मेरा फेस बहुत क्लीन बहुत सोफ फिल हो रहा है वाक्य में बहुत ही बहुत अच्छा प्रोडेक्ट में लगा पूरे फेस के लगा लिया है मसाज के लिए मैं ये वाला टूल यूज कर रही हूं यह रोलिंग है इसके उन्दर अच्छा अच्छा हाथ से इतना ब्लड सर्कुलेशन इतना अच्छा नहीं हो पाता है जितना इस मसाजर से दो से तीन मिनट के लिए इसको मसाज करना है इस पर पेस पर अपने कि दो से तीन मिनट हो गए हैं यह मैंने मसाज कर लिया है यह ड्राय है यह वेट वाइप नहीं है ड्राय वाइप लेना है इसको हम साफ का लेंगे इसको से कि इस पर नजर आ रहा है कमन बॉक्स में जरू बताएं कि पर नजर आ रहा है नहीं या मेरे पर लग रहा है नाव फोर्थ स्टेप इस सुधिंग पेशियल केट यह क्रीम है क्रीम मसाज करनी है अपने फेस पर 12-15 मिनट्स के लिए अपवर्ड एण आउपवर्ड सर्कुलर मोशन में इसको मसाज करना है जिससे की ब्लड सर्कुलेशन हमारा फेस का अच्छा हो और इससे ग्लो आ सके मसाज के लिए रोस वाटर यूज कर सकते हैं अगर रोस वाटर ना हो तो उसके लिए नॉर्मल वाटर भी यूज कर सकते हैं करेंट के हैं है इसको मसाज करना है पेस्पे अचा है टूल से तह हम इस तरह से करेंगे और हथ से हमें मसाज करनी आता है उसके लिए एक से आ Can met 65 घ्राल कि ये इस तरह से downwards and outwards इस तरह से मैंने थोड़ा सा रोज़ वाटर लिया है हाथ पर इस तरह तरह कि यहां पर टावल लगा लिया है जिसे कि मैं अच्छे से नेक पर भी मसाज कर सकूँ इसका अब देख रहें अच्छा यह इसमें फॉर्मिंग होने लगा है अपने आप फॉर्मिंग आने लगा है क्रीम में मैंने थोड़ा मैंने रोज वाटर का यूज ज्यादा नहीं किया है मैंने सिर् of क्रीम मसाज किया है पानी का या और वोh वाटर का मेनने बिल्कुल भी यूज नहीं किया हैाल आँ चूपर भी इससे अच्छे से मसाज हो कर रहा है कि इस चिहने पर मैं ठावल यूज किया है जिसी कि मैं नेक पर में अ लजके आछे से शाज कर सकूं मैंने मसाजर से यह कर लिया है मेरे को 10-12 मिनिट हो चुके है मैं मसाजर बंद करके इसके अटैच्मेंट चेंज करके स्पॉंज यह सॉफ्ट स्पॉंज है वो यूज करूंगी क्लिनिंग के लिए जितने पे मैरी यह dead skin, dead cells and dead skin है वो निकल जाएगी चाहिए जिसपॉंज है जैसे के मेरी स्कीन पे जितने भी dead cells होगे dead skin होगी वो इससे निकल जाएगी अटैज पॉंज से अटर आई एरिया अटर आई आई एरिया मेक पर इसो एक बाड सर्कुलर मोशन में मूव करूंगी जिसे के जितनी भी डेड्शे में है सब रिमूव हो जाए है अचिछ haber पहुंत है अब बहुत ही अच्छा ध्यारय हने बहुत रिलेक्स धाइघह ए हम वेट वाइप यूज नहीं करेंगे क्या क्रीम होता है तो इसने जो हम फेशिल कर रहे हैं तो हम याद रहे हैं कि में सभी चीज ना क्लीन होनी ही है कोई और कॉस्मेटिक उसमें हमें यूज ना हो जिससे के बेस्ट रिजल्ट हमें आ सके और यह clean होंगे है face बहुत soft बहुत अच्छा फील हो रहा है मेरे को lips भी अच्छली move हो गए मेरे clean हो गए है सारा जो tanning थी pigmentation थी वो कम लग रही है पहले सी अब हम use करेंगे last हमारा है यह mask face mask अब हम इसको apply करेंगे इसकी एक thick layer अपने face पे लगानी है वो इसको dry होने के बाद after 15 minutes इसको normal water से wash कर लेंगे यह हमने face mask apply कर लिया है मैंने finger से इसको spread कर लिया है finger से बहुत अच्छा से spread हो जाता है after 15 minutes अब यह dry हो जाएगा हम यह normal water से इसको wash करना है चलिए wait for 15 minutes यह wet dry हो चुका है अब हम इसको normal water से wash कर लेंगे facial done face face पे glow आया है कि नहीं आया यह तो आप ही बता सकते है comment box में हुझे जोरू बताए कि मैंको face पे glow आया है या नहीं आया है तो यह था हमारा facial video और आपको यह मेरा video कैसा लगा please comment box में जरूर बताएए और please subscribe my channel आप लोग videos देख रहे हो पर subscribe नहीं कर रहे हो तो please subscribe my channel and अब हम मिलते हैं next video में till then bye bye बताएँ बताएँ आपको बताएँ आया है